हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL 2019 का एग्जाम जो 11 मार्च, 12 मार्च, 19 मार्च को होने वाला था, वो दोस्तों एक बार फिर से Postpone हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, Exam Postpone हो चुका है, 11-12 मार्च को नहीं होगा। क्या है पूरी अपडेट, क्या नोटिस है, क्या इंटरनल नोटिस है, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप में से कोई भी बच्चा CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL 2022 या फायरमैन की तैयारी कर रहा है तो आप हमारे साथ जुड़ के ऑफलाइन तैयारी कर सकते हैं। तीन महीने का हमारा एक कोर्स रहेगा। तीन महीने की दोस्तों पढ़ाई लिखाई, रहना खाना सब कुछ मिला के, यानी आपको ब्रेकफास्ट लंच डिनर मिलेगा, डेली पाँच से छः घंटे क्लासेस मिलेंगी और वीकली मॉक टेस्ट होगा, यानी सब कुछ मिला के तीन महीने का जो चार्ज है वो अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। ठीक है, अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये। कई बच्चे कमेंट कर रहे थे, मेरे पास मैसेज भी आ रहे थे कि सर फीस बहुत ज़्यादा है। भैया ये तीन महीने की है, एक महीने की आप देखेंगे तो छह हजार ही पड़ती है, छह हजार बासठ सौ तिरसठ सौ पड़ती है। ठीक है, इसमें आपकी पढ़ाई भी है, लिखाई खा, मतलब खाना भी है, रहना भी है। जब आप कहीं रूम लेके रहेंगे तो रद्दी से रद्दी कमरा आपको दो हजार रुपये मिलता है और ब्रेकफास्ट मिलता भी नहीं, लंच और डिनर अगर दो टाइम आप टिफिन भी लगाएंगे तो कम से कम सौ रुपये का पड़ता है। तो तीन हजार तो खाने के हो गए आपके और दो हजार रुपये आपका किसका हो गया, रूम रेंट हो गया। पांच हजार तो यही पड़ गए, पड़ेगे नहीं पड़ेगे? कहीं भी चले जाओ हिंदुस्तान में पांच हजार से नीचे कोई पीजी नहीं है। तो पांच हजार का तो पीजी पीजी है, हम आपसे हजार रुपये फालतू ले रहे हैं और उसमें आपको पढ़ा भी रहे हैं। ठीक है, तो छह हजार पर मंथ का हिसाब से चार्ज है ये, तीन महीने का अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। ठीक है, तो ये तीन महीने का चार्ज है, एक महीने का नहीं है। कंप्लीट कोर्स तीन महीने अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये है ये। ठीक है, तो दिमाग से ये तो निकाल दीजिए कि भैया ये अठारह हजार रुपये मंथ की नहीं है, पूरे कोर्स की है तीन महीने की। इसमें आपकी पढ़ाई भी है, लिखाई, रहना खाना सब कुछ इसमें है। तो अगर आप में से कोई बच्चा हमारे साथ जुड़ के तैयारी करना चाहता है ऑफलाइन, तो मेरा WhatsApp नंबर है नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन, इस पे मुझे मैसेज कीजिए और जल्दी से अकेडमी को ज्वाइन कर लीजिए। अच्छा, जो 2019 वाले बच्चे हैं क्या वो आ सकते हैं? बिल्कुल, आपको भी लगभग एक से डेढ़ महीने तो आप मान के चलिए कि Exam Postpone हो चुका है। एक बार 6 नवंबर, 13-14 नवंबर को जो 6-12 नवंबर को आया था वो नोटिस जो है नवंबर से सीधा कब आया है अब मार्च में। ठीक है, तो लगभग आप इतना तो ज़्यादा नहीं जाएगा, लेकिन खिसकेगा डेढ़ से दो महीने का तो टाइम आप मान के चले कि हाँ। और एक बहुत ही ज़बरदस्त लाइन इस नोटिस में लिखी हुई है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि CISF चाहती क्या है बच्चों के साथ, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। ठीक है, तो अगर आप में से कोई बच्चा 2019 वाला है तो वो भी हमारे साथ जुड़ सकता है, उससे केवल छह हजार रुपये मंथ के हिसाब से चार्ज किया जाएगा और हम कोशिश करेंगे कि बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाएं। ठीक है, बहुत सारे बच्चे जिनको मैथ नहीं आता, अब भी हमारे पास जो ऑफलाइन आते हैं उनको मैथ नहीं आता, तो आप भी आना चाहते हैं तो आ सकते हैं, कंप्लीट SYLLABUS करवाएंगे। ठीक है, चलिए अगला देखिए, ये है भैया नोटिस। ठीक है, ये नोटिस है, आप देखिए रिलीज कब हुआ है दोस्तों, 28 फरवरी 2023, ठीक है, 28 फरवरी का ये नोटिस है, यानी आज तारीख मेरे ख्याल से 2 हुई है, 28 तारीख को ही इंटरनल ये नोटिस है। अब आप कहेंगे सर साइट पे तो नोटिस नहीं है, भैया साइट पे नोटिस नहीं आते हैं, ये इंटरनल मैसेज होते हैं। बहुत ही मतलब एक समझ लीजिए कि खांडे की खीर होती है नोटिस को निकलवाना, भाई मुझे दे दे, कोई पकड़ा जाएगा तो बेचारे को सजा हो जाएगी, नौकरी चली जाएगी, इंटरनल इंफॉर्मेशन कोई शेयर करेगा तो, ठीक है। लेकिन फिर भी आपके लिए हम इंफॉर्मेशन लेके आते हैं, ये बहुत बड़ी बात है सारे यूट्यूबरों को, ठीक है। तो ये आप समझिए कि साइट पे नोटिस नहीं मिलेगा आपको, ये एक इंटरनल नोटिस है, साइट पर नहीं है। और बड़े मजे की बात यह है कि CISF ने साइट पे नोटिस डाला भी नहीं और एग्जाम अंदर ही अंदर पोस्टपोन भी कर दिया, ठीक है। तो आप कहते हो ना ये यूट्यूबर खुद ही EXAM DATE डिक्लेयर करते हैं, खुद ही पोस्टपोन करते हैं, हम नहीं करते भैया, CISF खुद करती है, ठीक है। अब आपके सामने नोटिस है, देख लो, 28 फरवरी का नोटिस है ये, और ये सभी सेक्टर्स को दिया गया है, सभी सेक्टर के जितने भी आईजी हैं उनको दिया गया है। Recruitment of head constable ministerial 2019 written exam का यहाँ पे दिया गया था। कह रहे कि भैया 2019 का जो एग्जाम है ना, यहाँ पे लॉजिक भी बताए गए हैं कि भैया CISF डे 2023 का जो सेलिब्रेशन होगा 10 मार्च को मेरे ख्याल से सेलिब्रेशन डे होता है, तो उसके अनुसार हम इस एग्जाम को जो 11-12 मार्च है वो नहीं करवा पाएंगे। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे जी 19 मार्च इसमें क्यों नहीं लिखा, वो भी तो डेट थी। भैया ये एक मतलब स्पीड में लिखा गया लेटर होता है कि भैया जो हमने 11-12 मार्च 19 मार्च इसमें भूल गए होंगे, तो 11-12 को जो एग्जाम होना था वो हम नहीं करवा पाएंगे क्योंकि CISF का डे है। 19 मार्च की डेट इसमें नहीं है, तो क्या 19 मार्च को एग्जाम होगा? नहीं होगा, ठीक है। 19 मार्च से एग्जाम नहीं होगा, अगर एग्जाम होगा तो मार्च के लास्ट में जाएगा, यानी फिर अप्रैल में ही जाएगा दोस्तों, ठीक है। अच्छा, इसमें लाइन लिखी है वो देख लीजिए, पहले तो आप ये देख लीजिए, 2019 will not be held on 11-12 March 2023, ठीक है। किसकी वजह से? CISF डे 2023 सेलिब्रेशन की वजह से। The written examination for the post of head constable ministerial 2019। However the examination is proposed to be conducted in the current financial year subject to allocation budget under head constable recruitment OE in reserved estimate 2022-23 please. ये जो लाइन है ना दोस्तों बहुत बड़ी लिखी हुई है। आपको हमने स्कूल का नोटिस दिखाया तो उसमें क्या रखा था, पर बच्चे का हिसाब से चार्ज, पर डे के हिसाब से जो चार्ज था, स्कूल जो चार्ज करते हैं एग्जाम दो हमें चार्ज किराया लेते हैं ना वो, तो वही चीज इसमें लिखी है भैया कि हम करंट ईयर में, करंट फाइनल ईयर में एग्जाम कंडक्ट करवाना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए जो बजट है ये हमें वो करिए, अलो अलोकेशन कीजिए, अलॉट कीजिए, ठीक है। तो ये बजट यहाँ पे पास होगा CISF का खुद का, हर पैरामिलिट्री फोर्स को अलग बजट मिलता है, ठीक है। उस बजट का कुछ हिस्सा आपके रिक्रूटमेंट पे जाता है, तो वही सेम चीज यहाँ पे लिखी है, जब वो पास होगा तब आपका एग्जाम होगा, ठीक है, ये देख सकते हैं रिवाइज्ड एस्टिमेट 2022-23, यानी पूरी तरह से रिवाइज होगा सारी चीजें और इनके लिए बजट आएगा तब ये आपका एग्जाम होगा। 11-12 मार्च 19 मार्च को पेपर नहीं है। तो जो बच्चे कह रहे हैं कि 19 मार्च की EXAM DATE थी वो नहीं है इसमें, तो 19 मार्च इसलिए नहीं लिखी क्योंकि ये रफली मैसेज लिखा जाता है कि भैया इसका सीधा सीधा मतलब है कि जो मार्च में हमारा एग्जाम होने वाला था CISF का वो अब नहीं होगा। कब होगा वो करंट अफेयर में हम कोशिश करेंगे एस्टिमेट करने की, ठीक है, तो आपको बता देंगे। ये इसमें नोटिस है दोस्तों, ठीक है भैया। तो कहने का मतलब यह है कि CISF का जो एग्जाम है अब मार्च में नहीं है दोस्तों, ठीक है, मार्च में तो पेपर बिल्कुल भी नहीं है। यह आपका पेपर फिर कब होगा? अगर भैया इनको है ना जून में ट्रेनिंग करवानी है ना, और मेरे को तो भैया इसमें विश्वास, जैसे आपका कहते हो ना सर यूट्यूबरों पे विश्वास नहीं होता है, कभी पोस्टपोन कर दे, कभी EXAM DATE खुद निकालते, तो भैया हम नहीं करते, आगे से ही ऐसा हो रहा है, ठीक है। फायरमैन की ट्रेनिंग मई में स्टार्ट होने वाली है, आपकी तो फिर भी जून में दिखा रखी है उस कैलेंडर के अकॉर्डिंग, लेकिन फायरमैन का तो कोई जिक्र ही नहीं है भैया, उनकी तो मई में ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली, मार्च स्टार्ट हो चुका है, एग्जाम भी करवाएंगे, लाखों बच्चे उसमें भी हैं, रिजल्ट भी निकालेंगे, मेडिकल भी करवाएंगे, तब जाके ज्वाइनिंग करवाएंगे ना। तो पैरामिलिट्री फोर्सेज का ऐसे ही होता है, जब तक रिक्रूटमेंट नहीं होगी ना, जब अंदर जरूरत नहीं है तब तक भर्ती ऐसे चलती रहती है, ठीक है। तो मेरा मानना यह है कि भैया एग्जाम अब कब होगा तो भैया मैं कुछ नहीं कह सकता, अप्रैल में होगा कि मई में होगा कि इस साल लास्ट में जाएगा, कब होगा, या 2022 वाली भर्ती के साथ करवाया जाएगा, तब भी 2-3 महीने का टाइम इसमें आराम से लग जाएगा। अगर ये CISF 2022 के साथ करवाएंगे ना, CISF 2022 के साथ करवाएंगे तब भी लगभग 2 से 3 महीने का टाइम मान के चलिए दोस्तों, जून जुलाई के आसपास पेपर होगा, उससे पहले नहीं होगा, क्योंकि जून में ही आपको स्कूल खाली मिल सकती है जो छुट्टियां चलती है गर्मियों की, मई जून में, उससे पहले एग्जाम पॉसिबल ही नहीं है दोस्तों। और हो सकता है कि भैया ये आपका जो 2019 वाला है ये अप्रैल में हो जाए, ठीक है। तो ये 2019 के बारे में कुछ भी करना अभी पॉसिबल नहीं है, ना ही संभव है, क्योंकि अंदर क्या चल रहा है किसी को पास कोई ऑथेंटिक करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो जो नोटिस है उसके अकॉर्डिंग हमने आपको बता दिया कि भैया मार्च में तो पेपर होगा नहीं, अप्रैल में होगा कि नहीं होगा कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। जैसे ही कोई नोटिस आएगा हम आपको फिर अपडेट करेंगे। लेकिन अगर आप हमारे साथ जुड़ के तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि मौका है, बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं जिनके भैया अब भी स्कोर नहीं कर पाते, छुपके नहीं रहना, तैयारी कर सकते हो, CISF का पेपर आसान आता है, स्कोर कर सकते हो, सिलेक्शन ले सकते हो, और फाइनल सिलेक्शन रिटर्न के आधार पे होगा। तो अगर आप में से कोई बच्चा हमारे साथ जुड़ेगा CISF 2019 का, तो भैया वही चार्ज है छह हजार रुपये पर मंथ। इसमें पढ़ाई लिखाई रहना खाना सब कुछ है, ऑल फैसिलिटी।
ठीक है। और 2022 वाले हैं उनको हम तीन महीने के लिए बुलाएंगे, तो उनकी जो फीस है अठारह हजार रुपए है, ठीक है। तो इकतीस मई तक आप आएंगे, तीन महीने में आपका आराम से कोर्स करवाएंगे, बढ़िया मॉक टेस्ट तो बढ़िया रिदम के साथ पढ़ाएंगे। तो उनकी फीस हमने अठारह हज़ार रुपये की है। और जो बच्चा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है तो वो भी हमारे साथ जुड़ सकता है। इसमें हम फिजिकल भी करवाएंगे छः हज़ार रुपये में ही, तो इनकी भी फीस अठारह हज़ार रुपये है तीन महीने की। तो अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, मेरा WhatsApp नंबर आपको दिख रहा है ये नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अठावन, इस पर मैसेज कीजिए, लोकेशन पूछिए, बैग पैक कीजिए, अकेडमी पहुंच जाइए। दो हज़ार उन्नीस वालों के पास फिर मौका है, जो बच्चे कमज़ोर थे, मैथ जिनको थोड़ा कम आता है, मैथ हम सिखाएंगे, रीजनिंग मैं करवाऊंगा, हिंदी जीके बढ़िया तरीके से तैयार करवाएंगे। तो अगर आप आना चाहते हैं, उठाइए बैग, पकड़िए ट्रेन और पहुंच जाइए अकेडमी दोस्तों, ठीक है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद।